निक वुजिसिक वह इंसान है जो इस दुनिया में बिना हाथ पैर के ही पैदा हुए हैं। इनका जन्म एक बेहद रेयर बीमारी पेटरा एमेलिया सिंड्रोम के साथ हुआ था जिसमें जन्म से ही बच्चे के हाथ पाव नहीं होते हैं। इसके बावजूद कि निक वुजिसिक का शरीर अपूर्ण है वे एक उशल पैंटर, तैराक और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। निक अपनी विटलांगता से मिराश नहीं हुए बलकि अपनी जिंदादेली से करोणों लोगों के लिए प्रेयना बन गए। वे आठ किताबे लिख चुके हैं और उनकी किताब Life Without Limits अब तक 30 भाशाओं में अनुबादिक हो चुकी हैं। आज वे दुनिया भर में बतौर मोटिवेशनल स्पीकर घूंते हैं और लोगों को इंस्पायर करते हैं। आइए सुनते हैं इस साहसी और प्रबल इच्छा शक्ति वाले व्यतित्व के कुछ प्रेयनादायत बेचार। कभी भी उसके अनुसार मत जियो जो तुम्हा ले पास नहीं है। न हम कश्टों की तुलना कर सकते हैं और ना ही हमें ये करना चाहिए। मेरा यकीन करिए। उम्मीद खोना हाथ पाव खोने से कहीं अधिक बुरा है। आपका रवय्या ही आपकी प्रतिष्ठा है। बदलाव के लिए इच्छा करने से कुछ नहीं बदलेगा। तुरंत एक्षन लेने का निरनय लेने से सब कुछ बदल जाएगा। दर सबसे बड़ी विकलांगता है। अगर आप चाहते हो कि आपका जीवन खुशी को स्वीकार करें, तो दूसरों के मन में विश्वास पैदा करो और उनसे अच्छे संबंध बना। मैं आपको इस बात को स्वीकार करने के लिए प्रोथसाहित करता हूँ कि हो सकता है, अभी आपको कोई रास्ता दिखाई ना पड़े। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कोई रास्ता है ही नहीं। चीजों का समायोजन इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जीवन हमेशा एक समान नहीं होता, लेकिन हमेशा जीने लायक होता है। कुछ खाव ज्यादा तेजी से खीक होते हैं, यदि आप चलते रहते हैं। अगर आपके साथ चमतकार नहीं हो सकता, तो खुद एक चमतकार बन जाए। इंसान जितना हम सोचते हैं, उससे कहीं अधिक बुरा हैंडल कर सकता है। केवल पद और प्रतिष्ठा के लिए जीवन जीना घमंड है। मैं और मेरा शरीर भगवान की रचना है। जो भी हूँ, उनकी योजना के अनुसार बनाया गया हूँ। जीवन में सुख की तलाश करो। अच्छे कपडे और बड़ा घर जैसी भौतिक वस्तुएं कभी आत्म को संतुष्ठ नहीं कर सकती हैं। अगर आज आपका दिन खराब चल रहा हैं, तो किसी और का दिन बनाये। अगर आपकी भावनाओं को ठेस पहुँची है, तो दूसरों की भावनाओं को ठीक करें। अपनी आत्मा पर दया करें। आप जी रही हैं, पर किस उद्देश से इसका एहसास अपनी आत्मा को कराएं। स्वर्ग में जाने की काम ना करते हो, तो कोई गलत बात नहीं है। लेकिन अपने जीवन में ऐसे काम करो, कि कम से कम एक और आपकी वजह से स्वर्ग में जाए। हमेशा कुछ करते रहें, कुछ करना आपकी गती को बरकरार रखता है जब आपकी गती कायम रहती है, तो आपके सामने अप्रत्याशित अफसर पैदा होते है हमारे साथ क्या होता है, इस पर शायद हमारा जरा साभी कंट्रोल नहीं है लेकिन हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि हम रिस्पॉंड कैसे करते हैं अगर हम सही नजरिया चुने तो हम आने बाली सभी चुनोतियों से उपर उठ सकते हैं आपके संधर्ष का आकार तै करता है कि आपकी जीत कितनी शांदार होगी ये सोचना जूट है कि आप उतने अच्छे नहीं है ये सोचना भी जूट है कि आप किसी काम के नहीं है दिरने का जोखिन उठाए बिना आप खड़े भी नहीं हो सकते केबल सुरक्षित शरीर होना ही जीवन में सब कुछ नहीं है इस शरीर के होते हुए भी आप अपंग हो सकते हैं भगवान में तुम्हें बस एक मुह दिया है लेकिन दो कान दिये हैं ताकि तुम जितना बोलो उसका दोगुना सुनू आस्था, विश्वास और धारना होना बहुत अच्छी बात है लेकिन इनके आधार पर आप जो कान करते हैं उससे आपकी जिंदगी मापी जाती है सबसे बड़ा इनाम कब मिलता है जब आप खुद को छोड़ देते हैं ये दूसरों की लाइफ को गहतर बनाने के बारे में है किसी ऐसे चीज का हिस्सा बनने के बारे में है जो आपसे बड़ा हो और एक सकारात्मक बदलाव लाने के बारे में है जहां जीवन होता है वहां जोखिम और चुनौतिया होना निश्चित है अगर बिना हाथ पाव का आदमी बड़े सपने देख रहा है तो हम क्यों नहीं? हम सभी क्यों नहीं? अपनी शारिलिक सीमाओं के बावजूर मैं ऐसे जी रहा हूँ जैसे मेरी कोई सीमा नहीं है आपको संतुष्टी तब मिलेगी जब आपकी प्रतिभा और जुनौन पूरी तरह से पूरी ताकत से लगे होंगे जब आप अपनी सोच से ही डर जाते हैं तो आपके लक्षे और योजनाएं असुरक्षित स्थिती में आ जाती हैं जिस काम को आप कर रहे हैं आपको कठिन लग सकता है हमेशा एक-एक कदम आगे बढ़ते रहें धीरे धीरे आप सब कुछ सीख जाएंगे सबसे बड़ा खत्रा ये सोचना है कि आपको भगवान की जरुरत नहीं है जब आप महस चीजों में खुशिया ढूंडते हैं तो वो कभी भी काफी नहीं होता आसपास देखिए अपने अंदर जाकिए आपका जन्म इस धर्ती पर किसी उद्देश से हुआ है आप ईश्वर की किसी योजना के महत्वपूल भाग हैं इसलिए अपने किरदार को बखुवी निभाव कभी कभी हम यह नहीं जान पाते हैं कि इस परिस्थिती के लिए मैं ही क्यों चुना गया हूं भरोसा रखिए यह परमेश्वर की योजना है मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे मैं भगवान पर क्रोधित हो उसने मुझे जो भी बनाया है मैं इसको स्विकार करता हूं और आभार व्यक्त करता हूं हार मत मानो और इस बात को याद रखो कि हमेशा कोई न कोई होता है जो आप में यकीन करता है जी सकता क्योंकि मेरे पास हाथ पेर नहीं है मैं चाहता तो लोगों के भरोसे जीवन जी सकता था मैं अपनी देखभाल के लिए किसी का इंतजार कर सकता था लेकिन मैंने यह तै किया कि दूसरों की प्रतीक्षा करने की बजाए सारे काम मैं खुद ही करूँगा हमारे जीवन में चुनौतियां हमारे विश्वास को मजगूत करने के लिए है वे हमें रौंदने के लिए नहीं है